नमस्कार मित्रों, आज हम बात कर रहे हैं सत्व की शक्ति के बारे में। हिंदू धर्म में सत्व को तीन गुणों में से एक माना जाता है, सत्व, रज और तम। लेकिन सत्व का स्थान सबसे ऊपर है। यह शुद्धता, सच्चाई और संतुलन का प्रतीक है। जिस प्रकार कमल का फूल कीचड़ से निकलकर खिलता है, उसी तरह सत्व हमें अंदर से बाहर की ओर शुद्ध करता है। यह हमारे मन, शरीर और आत्मा को संतुलित करता है। सात्विक जीवन जीने से मन शांत होता है, बुद्धि तीव्र होती है और शरीर में स्फूर्ति आती है। तो आखिर हम सत्व को अपने जीवन में कैसे लाएं? वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक Sartatva को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब बटन दबाएं और साथ ही घंटी के निशान वाले बेल आइकन को भी दबाना न भूलें, ताकि आप हमारे हर नए वीडियो की सूचना सीधे अपने इनबॉक्स में प्राप्त कर सकें। अब बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं।
सत्व को अपने जीवन में कैसे लाएं? सबसे पहले अपने आहार पर ध्यान दें। सात्विक भोजन सेवन करें, ताज़े फल, सब्जियां, दालें। इससे आपका शरीर हल्का और ऊर्जावान महसूस करेगा। अपने विचारों को सकारात्मक रखें। नकारात्मक सोच को दूर भगाएं और सकारात्मक पुष्टि वाक्यों का जाप करें। दयालु बनें, दूसरों की मदद करें। इससे आप अपने अंदर सकारात्मकता का संचार करेंगे। सत्व की शक्ति एक अकेला सफर नहीं है, यह एक समुदाय है। आइए साथ मिलकर सत्व के मार्ग पर चलें। आने वाले वीडियो में हम सत्व के विभिन्न आयामों को अन्वेषण करेंगे। हम देखेंगे कि कैसे योग के माध्यम से हम अपने शरीर और मन को संतुलित कर सकते हैं। आयुर्वेद के सिद्धांतों को अपनाकर हम कैसे सात्विक भोजन का चयन कर सकते हैं। सकारात्मक मनोविज्ञान के उपकरणों का उपयोग करके हम कैसे अपने विचारों को सकारात्मक बना सकते हैं। यह यात्रा आसान नहीं है, परंतु सत्व के मार्ग पर चलने से आप निश्चित रूप से शांति, सद्भाव और आत्मज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। आप इस यात्रा में अकेले नहीं हैं। हम Sartatva परिवार हैं। अपने अनुभव कमेंट्स में साझा करें, सवाल पूछें और दूसरों को प्रेरित करें। सत्व को अपने जीवन में लाने के लिए जरूरी नहीं है कि आप कोई बड़ा बदलाव करें। छोटी-छोटी आदतें भी बहुत फर्क ला सकती हैं।
सुबह जल्दी उठें और थोड़ा समय ध्यान में लगाएं। इससे आपका मन शांत और केंद्रित होगा। अपने दिन की शुरुआत सकारात्मक संगीत सुनकर करें। इससे आपका मूड अच्छा रहेगा। अपने आसपास सकारात्मक लोगों को रखें। जैसा संग वैसा रंग। प्रकृति के करीब रहें। पेड़ पौधों के बीच समय बिताएं। इससे आपकी ऊर्जा का स्तर बढ़ेगा। अपने परिवार और दोस्तों के साथ समय बिताएं। सकारात्मक रिश्ते आपके जीवन में संतोष लाते हैं। रात को जल्दी सोएं और पर्याप्त नींद लें। नींद आपके शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए जरूरी है। सत्व का मार्ग सरल है, लेकिन निरंतर अभ्यास की जरूरत है। इन छोटी-छोटी आदतों को अपनाकर आप अपने जीवन में सकारात्मक बदलाव ला सकते हैं। आप सत्व को अपने जीवन में कैसे ला रहे हैं? हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। जैसा हम खाते हैं वैसा ही बनते हैं। सात्विक भोजन न केवल हमारे शरीर को पोषण देता है, बल्कि हमारे मन और आत्मा को भी शुद्ध करता है। सात्विक भोजन में ताज़े फल, सब्जियां, दालें और साबुत अनाज शामिल होते हैं। ये खाद्य पदार्थ पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं और आसानी से पच जाते हैं। सात्विक भोजन सिर्फ खाने के बारे में नहीं है, यह भोजन को पकाने और खाने के तरीके के बारे में भी है। जब आप खाना बनाते हैं तो सकारात्मक भाव रखें। भोजन को ध्यान से परोसें और शांत वातावरण में खाएं। इससे आप अपने भोजन का पूरा आनंद उठा पाएंगे। खाना खाने से पहले उस भोजन के लिए कृतज्ञता व्यक्त करें। अपने परिवार और दोस्तों के साथ भोजन करना सात्विक भोजन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। इससे आप सकारात्मक संबंध बना सकते हैं। सत्व का भोजन सिर्फ डाइट प्लान नहीं है, यह जीवन शैली है। आपका पसंदीदा सात्विक भोजन कौन सा है? हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। लाइक करें, शेयर करें और सत्व के समुदाय का हिस्सा बनें। सफलता पाना हर किसी की इच्छा होती है, लेकिन सफलता का मतलब सिर्फ धन दौलत नहीं है। सच्ची सफलता वह है जो आपके जीवन में संतुलन और शांति लाए। सत्व का मार्ग आपको अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद करता है। एक सात्विक मन स्पष्ट और केंद्रित होता है। आप आसानी से अपने लक्ष्यों को निर्धारित कर सकते हैं और उन्हें प्राप्त करने के लिए focus बनाए रख सकते हैं।
सफलता के लिए कठिन परिश्रम जरूरी है। सत्व आपको धैर्य और संयम रखने की शक्ति देता है। इससे आप लक्ष्य से भटकेंगे नहीं और निरंतर प्रयास करते रहेंगे। सफल होने के लिए सकारात्मक दृष्टिकोण बहुत जरूरी है। सत्व आपके मन में सकारात्मकता का संचार करता है। इससे आप चुनौतियों का सामना करने में सक्षम होते हैं। सफलता का रास्ता अकेले तय नहीं किया जा सकता। दूसरों की मदद करने से आप न सिर्फ उन्हें सफल बनाते हैं, बल्कि खुद भी सफलता के करीब जाते हैं। सफलता का रास्ता सत्व के साथ आसान हो जाता है। आप सफलता को कैसे परिभाषित करते हैं? हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। लाइक करें, शेयर करें और सत्व के समुदाय का हिस्सा बनें। यात्रा के अंत में हमने बहुत कुछ सीखा। सत्व सिर्फ एक दर्शन या सिद्धांत नहीं है, यह जीवन जीने का एक तरीका है। यह शुद्धता, सच्चाई और संतुलन का मार्ग है। सत्व का मार्ग अपनाने से आपके जीवन में शांति, खुशी और आत्मज्ञान का प्रकाश फैलता है। आप न केवल स्वयं को बल्कि अपने आसपास के लोगों को भी सकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकते हैं। सत्व का समुदाय लगातार बढ़ रहा है। आप भी इस यात्रा में शामिल हों। अपने अनुभवों को साझा करें, दूसरों को प्रेरित करें और आइए मिलकर सत्व के प्रकाश को फैलाएं। आप सत्व के मार्ग पर चलने के लिए तैयार हैं? हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाकर आने वाले वीडियो की सूचनाएं प्राप्त करें।
उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। आपके सुझाव हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आप सत्व के बारे में और क्या जानना चाहते हैं। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप सत्व से जुड़े हर नए वीडियो की जानकारी सबसे पहले प्राप्त कर सकें। धन्यवाद और मिलते हैं अगले वीडियो में।